हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि PashuonkiGaadi Udder व Teat में अचानक सूजन आना, उसमें दर्द होना और थन से यदि जब दूध निकालते हैं तो उसके साथ छींचड़े आना या पानी जैसा आना या मवाद जैसा आना या पीला पीला सा आना, यानी दूध की मात्रा सही नहीं आना, इस तरह की डिजीज़ अब फील्ड के अंदर सबसे ज़्यादा देखने को मिल रही है, चाहे वो गाय भैंस हो या भेड़ बकरी हो। तो उस तरह की स्थिति में क्या देखने को मिलता है कि जैसे उन्होंने सुबह यदि अचानक दूध निकाला, उसके एक से दो घंटे बाद में पशु में अचानक Teat Udder में एक साइड सूजन आ जाती है और उसमें बाद में जिस साइड सूजन आती है उसी थन के अंदर दूध भी सही नहीं निकल पाता है। कहने का मतलब है कि जहाँ से यदि सूजन साइड में आई है उस थन से दूध सही नहीं आ रहा है, उसमें छींचड़े आ रहे हैं, पानी जैसा आ रहा है, तो इस तरह के केस के अंदर आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताया जाएगा, सही जानकारी आपको दी जाएगी ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज मिले। वीडियो लंबी ज़रूर होगी लेकिन स्किप में देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, इस तरह के जो Udder के अंदर स्वेलिंग है, अचानक जो मेस्टाइटिस एक्यूट स्टेज में जो मेस्टाइटिस हो रहा है वह पशु में बहुत ज़्यादा अब इस तरह के एनवायरनमेंट में ज़्यादातर देखने को मिल रहा है। इसमें आप यदि तुरंत यदि इलाज करवा लेते हैं तो पशु एकदम आसानी से एक ही डोज से पशु ठीक हो जाते हैं। यदि आप उसमें किसी झाड़ फूंक में या अदर समय यदि ज़्यादा निकाल देते हैं तो वह बैक्टीरिया अपनी जगह पर ज़्यादा हार्ड हो जाता है। कहने का मतलब है कि वो फाइब्रोसिस फाइब्रोटिक में चला जाता है, तो वहाँ पर फिर Udder क्या हो जाती है, बहुत ज़्यादा कठोर हो जाती है, Teat से बाद भी बहुत ज़्यादा कठोर हो जाता है, बाद में दिक्कत पशुओं में देखने को मिल सकती है। तो उस स्थिति में इलाज करना असंभव हो जाता है और ये होता है तो भी बहुत ज़्यादा खर्चा होता है। तो कभी भी यदि पशु में इस तरह का सिम्टम्स यदि आपको देखने को मिले, चाहे आपकी गाय भैंस हो या भेड़ बकरी हो, तो तुरंत अपने वेटरनेरियन की सलाह ज़रूर ले लेनी चाहिए इस तरह के केस में, और तुरंत का तुरंत आपको इसे इंजेक्टेबल करवा लेना चाहिए। देखो, एक्यूट स्टेज में जो मेस्टाइटिस होता है उस स्थिति में आप जो गोली दवाई न दे करके आप एक्यूट स्टेज में उसको injection यदि इंजेक्टेबल यदि करवाएंगे तो सबसे अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और आपके पशुओं में ये जो एक्यूट स्टेज का जो मेस्टाइटिस है वह लंबे समय तक भी नहीं रहेगा और एक से दो दिन के अंदर पशुओं का ठीक भी हो जाएगा। तो आज की वीडियो के अंदर मैं ट्रीटमेंट बताऊंगा कि किस तरह का ट्रीटमेंट पशु में किया जाता है, उस ट्रीटमेंट से आप पशु में आसानी से ठीक कर सकते हैं। जो भी मैं इंजेक्टेबल बता रहा हूं वह अपने वेटरनेरियन से, पशु चिकित्सक की देखरेख में आपको लगवाना है। ये वीडियो आपके एक लिए नॉलेज भर के लिए बनाया गया है।
देखो इस तरह के केस में करना क्या है, इस तरह के केस में सबसे पहले आपको एक एंटीबायोटिक injection की ज़रूरत पड़ती है, जो भी होती है वह ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक, जो कि gram positive and gram negative bacteria पर काम करे। तो इसके लिए आपको कौन सा injection की ज़रूरत पड़ती है, जिस प्रकार से सेप्ट्रिजोन एंड सल्बाक्टम जो कि एक केरस का आता है, जिस प्रकार से वेटसेप अक्सल या अदर किसी भी कंपनी का, चाहे इंटास का हो चाहे विरबे का हो, कोई सी अच्छे ब्रांड का होना चाहिए जिसके अंदर साल्ट होना चाहिए सेप्ट्रिजोन एंड सल्बाक्टम। ये साल्ट का injection बड़े पशुओं में साढ़े चार ग्राम आप उस पशु को लगा देना है। भेड़ बकरियों में यदि इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो 500 सौ एम जी से लेकर के एक ग्राम तक भेड़ बकरियों में लगाया जाता है। देखो भेड़ बकरियों के बारे में यदि आपको और भी जानकारी लेनी है तो भेड़ बकरियों का नया चैनल खुल गया है, उसका नाम है विजेंद्र गोट केयर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वहाँ पर उस चैनल पर आपको डिटेल से वीडियो मिलती हैं, आपको इस चैनल पर कम देखने को मिल रही है, लेकिन वहाँ पर यदि आप जाकर के देखें पूरी डिटेल से, तो जितने भी जो भेड़ पालक बकरी पालक हैं इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। कौन से जो नया चैनल है विजेंद्र गोट केयर, वहाँ पर आप पूरी डिटेल से पूरी वीडियो देखें और उनके साथ सभी के साथ शेयर भी करें। तो ये जो सेप्ट्रिजोन एंड सल्बाक्टम साढ़े चार ग्राम आप उस पशु को ज़रूर लगवा देना है। ये injection बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उस तरह के केस के अंदर, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो या नॉन हो, किसी भी तरह का हो, उसमें ये injection पशुओं के लिए सेफ रहता है। तो ये injection एंटीबायोटिक injection अपने वेटरनेरियन से ज़रूर लगवाएं। अब इनके साथ आपको कौन सा injection लगाना है, इनके साथ आपको injection लगाना है एक vitamin C, ascorbic acid. Vitamin C इस तरह के केस के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विटामिन सी क्या काम करती है कि इम्यूनिटी बढ़ाती है और पशुओं में जो मेस्टाइटिस है उसको जल्दी कंट्रोल करती है, और जो थन से छींचड़े आ रहे हैं, पानी सा आ रहा है, उसको दूध में कन्वर्ट करने का काम करती है ताकि थन से दूध सही मात्रा में आए। तो विटामिन सी का injection जिस तरह से एस्कॉर्बिक एसिड है, कोई भी हो, किसी भी कंपनी का हो, लेकिन आप ज़रूर प्रयोग करें। बड़े पशु में 20 एम एल इंट्रामस्कुलर आप लगवा सकते हैं, और साथ में आप जो मीडियम साइज के पशु हैं जिनका बॉडी वेट कम है 10 एम एल, भेड़ बकरियों में 2 से 5 एम एल विटामिन सी का injection बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इस तरह के केस में यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है तो। अब इनके साथ आपको injection लगाना है जो पशुओं में क्या आता है कि इसमें बहुत ज़्यादा अचानक सूजन आती है। यदि जैसे Udder को हम टच करते हैं, थन को टच करते हैं, तो पशु में बहुत ज़्यादा दर्द महसूस करता है। तो उसको दर्द को कंट्रोल करने के लिए आप फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन, देखो इसमें आप स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट करना है, नहीं कि आपको लोकल ट्रीटमेंट करना है। स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट करेंगे तभी आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। आज की वीडियो के अंदर आपको मैंने स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट बताया। वह ट्रीटमेंट यदि पशु में यदि आप अपने वेटरनेरियन से करवाते हैं तो आपको एक डोज से पशु ठीक हो सकता है, यदि ज़्यादा जरूरत पड़ी तो दो डोज लगानी पड़ सकती है। अब सेकेंड में फ्लूनिक्सिन मेग्लुमाइन जिस प्रकार से आता है विरबे का Megludyne injection, ये injection उस पशु को ज़रूर लगवा लेना चाहिए।
जैसे लार्ज एनिमल्स हैं तो उनमें आप 20 एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस दोनों रूट से आप इस इंजेक्शन का प्रयोग करवा सकते हैं। बेटर रिजल्ट लेना है तो इंट्रावेनस लगाएं, चाहे एंटीबायोटिक लगाएं, विटामिन सी का लगाएं, चाहे ये लगाएं। और यदि वैसे यदि आप इंट्रामस्कुलर भी लगाएंगे तो भी बेटर रिजल्ट मिलेगा। भेड़ बकरियों में 2 एम एल आप इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। तो इसलिए आप जो Megludyne injection आता है इस इंजेक्शन का प्रयोग ज़रूर करवाना है इस तरह के केस के अंदर। और एक और बताना चाहता हूँ कि आपको एक सावधानी ये भी रखनी है कि जैसे अडर बहुत ज़्यादा सूजन है, दर्द हो रहा है अचानक, तो आप उसमें गर्म का छिड़काव ना करें, बर्फ़ का छिड़काव करना है, यानी ठंडे पानी से उस अडर व Teat को अच्छी तरह से धोना है। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और साथ में आपको एक इंजेक्शन लगाना है आइसोफ्लूड, लगाना क्या लगवाना है अपने वेटरनरी से, आइसोफ्लू पेरिडोन इंजेक्शन। ये इंजेक्शन बड़े पशुओं में 10 M L only on intramuscular, थोड़ा बॉडी वेट कम है तो 5 एम एल, यानी बड़े पशु में 5 एम एल से लेकर के 10 एम एल इस इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है। भेड़ बकरियों में 1 से 2 एम एल ये इंजेक्शन लगाया जाता है। और जितने जो मैंने इंजेक्शन बताए हैं सभी के सभी इंजेक्शन प्रेग्नेंट पशु हो या नॉन हो, सभी के लिए ये सेफ इंजेक्शन है। तो इस इंजेक्शन का कॉर्टिकोस्टेरॉइड का भी बहुत ज़्यादा प्रयोग है। तो ये चार तरह के इंजेक्शन है, ये यदि आप अपने वेटरनरी से यदि तुरंत लगवा लेंगे तो पशु आसानी से ठीक हो जाएगा आसानी से। और दूसरी डोज भी यदि आप लगाना चाहें, यदि थोड़ी बहुत दिक्कत कम देखने को मिल रही है तो आप ज़रूर लगाएं। अब आपको सावधानी क्या है, ठंडे पानी से आपको या बर्फ़ का आपको छिड़काव करना है। पशुओं को नींबू ज़रूर देना है, आप नींबू एक्स्ट्रा दें। दिन के आप 200 ग्राम से लेकर के 250 ग्राम नींबू का रस पशुओं को ज़रूर देते रहें। लगातार आपको 3 से 4 दिन या 5 दिन आप कंटिन्यूटी नींबू का रस आप उस पशु को देंगे तो सबसे अच्छा बेनिफिट पशु में देखने को मिलेगा। आप इसके साथ आपको क्या देना चाहिए, मेरे चैनल पर और भी डिटेल से वीडियो बनी है, लेकिन इस तरह की केस यदि आप देखने को मिल रहा है तो ये स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है, ये आपने पशु में करवा सकते हैं। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरियन है उनके साथ आप शेयर करें। इसी तरह की वीडियो आपको इस चैनल पर नॉलेज भरी ऐसे ही मिलती रहेंगे। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks, धन्यवाद।